हैलो गाइस वैलकम माई यूटूब चैनल परी ब्यूटी पालर एंड सलाइ बुटिक तो गाइस आज हम सिखाएंगे प्लाजो पैंट में पॉकिट को लगाना तो गाइस वीडियो को पूरा देखें बीच में छोड़े ना तो गाइस देखिए यह हमने पॉकिट के लिए फैब्रिक ले लिया है इसी में हम पॉकिट कट करेंगे तो यहां पॉकिट की लेंध हम 15 इंच ले रहे हैं लेंध हम 15 इंच रखेंगे क्योंकि यहां हमारा थोड़ा टाउजर जो है थोड़ा बड़े साइज में है तो आप 14 इंच तक रख सकते हैं और यह हम नीचे की तरब थोड़ा बहुत हमारा तिर्च्छा कपड़ा है तो इसको हमने कट करके अलग कर दिया है निकाल दिया है दिखी गैस यह लेंध हमारी पूरी 15 इंच है उपर की सेड चोड़ाई हम 6 इंच रखेंगे और यह नीचे की चोड़ाई हम 7 इंच रखेंगे यानि की 7 इंच चोड़ाई रखेंगे स्केल से इसको सीधा कर देंगे तो गाईस अगर मेरे चैनल को सस्क्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दें और बैल एकन को जरूर प्रैस कर दें जस से हम जो भी वीटियो अपरोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगा तो देखिए guys, यहान नीचे की side हमने गुलाई दिया नीचे की side, यह pocket में हमने गुलाई को लगा दिया और इसको cut कर दिया, इसी mark पर अब यहान थोड़ा हमआरा उपर की side, थोड़ा कपड़ा तृच्छा है इसलिए हमने इसको cut कर दिया कि देपी जयां पॉकेट को हमने कट कर लिया है तो यह हमारा फेब्रिक हुए जिस पर हम अटेज करेंगे पॉकेट को तो देखिए हैं यह यहां हमने प्लाजू änd भी की हमने दो इंच यहां छोड़ दिया है दो इंच पर मार्क कर दिया और यह दूसरा टिक हम दो इंच का लगा रही है तो गैस यहां देखना यह हमने दो दो टिक लगाई तो देखना इस तरह से हमारे दोनों टिक कवर हो जाएंगे दोनों मार्क कवर हो जाएंगे 2 इंच हमने फोल्ड कर दिया तो हमारे दूसरा टिक कवर हो गया और जो हमारा टिक लगा हुआ है बहाँ से इंच टेप रखेंगे 5.5 देखना गाईस है है साड़े पांच इंच पर हम दूसरा मार्क करेंगे यह हम पॉकिट के लिए मार्क कर रहे हैं तो साड़े पांच इंच हमने यहां मार्क किया साड़े पांच इंच में अच्छी से हमारा हैंड चला जाएगा अच्छे से उसमें हाथ मेरा चला जाएगा कोई प्रोब्लम नहीं आएगी तो यहां लगबख हाप इंच की गराई में यहां मार्क लगा दिया यहां हम पॉकिट अटेच करेंगे तो देखी गाइस यह हमारी प्लाजो पैंट है तो इसको हमने सीध्धी साइड में रखा है और यह हमारा पॉकिट है इसी के उपर हमने पॉकिट को बिछा लिया और देखी गाइस यह हमने उपर तक यह पॉकिट को बिछाया जहां से हमारी लाश्टिक पढ़ेगी अच्छे से मिला लिया उपर से और जो हमारे मार्क लगे हुए थी प्लाजो पैंट में तो उसी को हमने यहां पॉकिट पर उतार लिए है अब यहां हम इस्टीचिंग करेंगे तो यहां मसीन को दुबारा से बैक कर लें जिसे हमारी सिलाई खुले ना सिलाई को अच्छे से लगाएं सीधी लगाएं सुई को अंदर रहने दें बूट को घुमा लें तो देखिये कई सिलाई में यह हमने पॉकिट को अटेच कर दिया है अब यहां हम cuts लगाएंगे तो cut जो किन्प लगाई अच्छे से कट लगाना है बिल्कुल स्टीक कट लगाना है बिल्कुल अच्छे से उसको हम पलट देंगे उल्टी सैड में और यहां हम पॉकेट में यहां सिलाई लगाएंगी बिल्कुल किनारी किनारी सिलाई लगाएंगी फिनीसिंग की गाइस यहां बहुत अच्छे से सिलाई लगाएं क्योंकि यह हमारी सिलाई दिखेगी सुई को अंदर रहने दे बूट गुमा ले बिल्कुल यहां फिंगर से एकदम बिल्कुल किनारी अच्छे से बना ले बिल्कुल यहां फिंगर से समालते जाएं फैबरिक को सुई को अंदर रहने दे फैबरिक को गुमा ले बूट गुमाएं तो गैस देखिए यह हमारी सीधी साइड है यह हमारी प्लाजो पैंट की सीधी साइड है तो गैस यहां आप उल्टी तरह इसको पलट देंगे यहां हमने देखिए पाउकिट को बिल्कुल एकदम बीचो बीच से मोड दिया है पकड़ लिया बीचो बीच से एकदम बिल्कुल बरावर पाउकिट को डवल कर दिया है उपर से अच्छे से मिला ले बरावर में इसको हमने डवल कर दिया पाउकिट को उल्टी साइड दिखिए कैस हम अच्छे से मिलाएंगे यहां बरावर और जो हमारी जो नीचे की साइड है यहां जो हमारी टाउजर की जो नीचे साइड हमने जो सिलाई लगाई हुई थी हाथ डालने के लिए बहीं तक हम सिलाई लगाएंगे यहां पाउकिट में यहां हम टिक लगा देंगे तो गैस देखिए यहां पर हम हाप इंच का मार्जन देती हुई यहां सिलाई लगाएंगी हम इतने में ही सिलाई लगाएंगी पौकिट की नीचे साइड सिलाई लगा लेंगी अब इसको पलट देंगे पौकिट को पलट देंगे यहां इसको हैंड से ठीक कर लेंगे फैबरिक को और यह अपनी पौकिट को हम समाल लेंगे ठीक कर लेंगे अच्छे से मिला लेंगे देखिए गाइस यह हमारी पौकिट की एक खुली साइड है तो इस पर हम मसीन चलाएंगे सिलाई चलाएंगे तो यहां अच्छे से मिला लें यह देखिए हमने टाउजर की सीधी साइड में रख लिया टाउजर को और यहां नीचे से हम सिलाई लगाएंगे देखिए यह हमारा पौकिट ऊपर तक आया है बिल्कुल जहां हमारा यह नेफा नेफा बनेगा लाश्टिक डालने के लिए तो गैस देखिए नीचे से हम सिलाई लगाएंगे और जो टाउजर में जो हमारी सिलाई लगी हुई है हाथ डालने के लिए इसमें हम एंड डालेंगे तो गैस बिल्कुल हमारे टाउजर की सिलाई दबे ना बिल्कुर हम सिलाई को नहीं दबाएंगे जो हमारा पॉकेट है हम उसी पर सिलाई को लगाते जाएंगे उपर तक अच्छे से देखना गाइस बहुत यहां अच्छे से देखना क्यूंकि सबसे हार्ड हमारी पॉकेट ही लगाना है तो देखे गाइस अभी यहां जहां नेभाव बनेगा हमारी लास्टिक पड़ेगी तो वहां हम पॉकेट को अटेच कर देंगे इदर उदर हमारी पॉकेट नहीं जाएगी तो हमने सिलाई से अटेच कर दिया देखिए गाइस यहां हमारी कित्ती बहुत अच्छी से यहां हमारी पॉकिट अटेच हो गई है यह देखिए तो गाइस देखिए यहां हमने पॉकिट को बिल्कुल ऊपर तक लगाया है तो हम पॉकिट को पॉकिट बाला फैबरिक मिलाती हुई यहां अपना नेफा बनाएंगे तो यहां हमने दो इंच लिया था लास्टिक डालने के लिगे तो यह हमने दो इंच मोड दिया यहां पर हार पिंचंन एक बार मोढा पर दूसरी बार में इसको मोढा दिया ज इतनी चकली हमारे यह लास्टिक हो उतना ही यह फोल्ड करें तो देखी गैस यहां इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे यहां देखी हमने इतना चकला यहां रखा है चोड़ाई में इतना लाश्टिक डालने के लिए इसी की उपर हम बैक बाला पार्ट अटेच करेंगे पीछे वाला जो पार्ट है हमारा उसको अटेच करेंगे तो हमने बहुत ही सरल तरीके से पॉकिट को लगाना बताया है तो गैस हमारी आज की वीडियो कैसी लगी अगर पसंद आई हो तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें